देखिए, अगर आप गणित सीखने के उद्देश्य से जुड़े हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म पे जुड़ चुके हैं। आपकी मैथ की समस्या दूर हो जाएगी, यकीन मानिए शिकायत दूर हो जाएगी आज से। लेकिन क्लास को पूरा देखना एंड तक, जो टॉपिक पढ़ाया जाएगा वो टॉपिक आपको आएगा, ये हमारी पूरी भरपूर कोशिश और गारंटी भी होगी। हाँ, लेकिन एंड तक देखोगे तब पूरा कंप्लीट देखना, बिल्कुल भाग के नहीं जाना है कि बस थोड़ा सा देखा निकल लिए खसक लिए तो कुछ नहीं होने वाला, पूरा देखना। चलो फिर शुरू करते हैं। वर्षा सिंह आपका कमेंट आ रहा है, कभी आपका भी आ रहा है, सभी का कमेंट आ रहा है। समीक्षा कुमारी जुड़ चुकी हैं, रानी सैनी, आ, सालम चौहान, ऋतिक, सरदार मोहम्मद, और कौन कौन जुड़े हैं भाई, श्वेता गोला, ठीक है, लगभग सभी के कमेंट आ रहे हैं। तो फिर प्रतिभा केसरवानी, कौशल वर्मा, आरती गिरी, आपकी भी कमेंट आ रहे हैं, मुझे दिख पा रहे हैं। दीपक कुमार जी आपका भी कमेंट आ रहा है। चलो फिर हम बात में क्या रखा है, शुरू करते हैं, टॉपिक पे चलते हैं। सब कुछ ठीक है ना, कोई किसी को समस्या नहीं? हाँ, जो बच्चे क्लास की लिंक नहीं पाते हैं, किसी कारण से नहीं देख पाते हैं, वो एक काम करें, क्या करेंगे पता है, PVRstudy को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लें, उसमें सारी लिंक भेजी गई है, अब तक जो हुई है क्लास और भविष्य में जो होगी वो सब भी भेज दी जाएगी। चलो, तो आप कल क्या पढ़े थे बताओ, किसी को पता है? बोलो कल क्या पढ़े थे, मालूम है किसी को? कुछ नहीं पता है आम घास, तब फिर ठीक है। आज आपका लाइव 23 है साथियों। एलसीएम और एचसीएफ आपका चैप्टर चल रहा था, जिसे लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्तक कहा जाता है। ये चैप्टर बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इस चैप्टर में क्या है ना, इसे बच्चा कक्षा पाँच से लेकर के कंपटीशन तक पढ़ता है, हर दिन पढ़ता है इसको। मतलब इसकी कोई आ, ऐसी बात नहीं है कि कक्षा तीन में पढ़ना, चार में पढ़ना है, हर समय इसको पढ़ना है। देखो समझो, तो कल हम लोगों ने क्या पढ़ा था? आ, कल हम लोगों ने एलसीएम का आ, बच्चा गुणनखंड विधि पढ़ा था ना। कौन सा विधि पढ़ा था? गुणनखंड विधि कल पढ़ा था फैक्टर मेथड से। आप लोगों ने किया भी होगा बहुत सारे क्वेश्चन का। आज हम लोग पढ़ेंगे भाग विधि, ठीक है। क्या पढ़ेंगे आज? हम पढ़ेंगे भाग विधि।
तो कोई भी कार्य करने की कई विधियां होती हैं, हमें एक से अधिक विधि आनी चाहिए, इसी में हमारी भलाई है। तो साथियों, ये क्लास का उद्देश्य है कि सबको गणित आए, इस वजह से हम बिल्कुल छोटे छोटे क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं और आपको ले चलते हैं आपके मुकाम तक। तो भाग विधि में भी मैं आपको बताऊंगा, पूरा सारी प्रक्रिया के साथ बताऊंगा। जैसे 12 और 18 का एलसीएम करना है बच्चा, तो बाबू इनको ऐसे पहले आप हराई फंदाओगे। हराई फंदाने का मतलब जान रहे हो? पहले के ज़माने में बैल हुआ करते थे, उनको हराई बना के खेत जोतते थे। कक्षा आठ में पढ़ते थे तो हम भी खेत जोतते हैं कभी कभी, मज़ा आता था इस वजह से। लेकिन हमारे गुरुजी मालूम चल जाता था ना, घर में शिकायत करते थे, कहते थे फलाने या तो पढ़ाई लिया लड़कवा का, या तो खेत जोताई लिया। हम्म तो पापा लोग कहते थे, दादी लोग, अरे एक हम खुद ही मना करी थी ना करा करे, लेकिन ये मनबे नहीं करत, और हमको मज़ा आता था। चलें बेटा, पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो, बस नंबर नीचे चल रहा है, डंडा ना करो एकदम से। देखो नंबर पे कांटेक्ट करना दिन में बारह अठारह। भाई टेक्निकल टीम वाले जो डंडा कर रहे हैं उनको होल्ड कर दो, पाँच पाँच मिनट, फाइव फाइव मिनट होल्ड कर दो। चलो साथियों, जैसे अभी तक आपने पढ़ा गुणनखंड विधि, उसमें क्या करते हैं, गुणनखंड विधि में दोनों नंबर के ऐसे फैक्टर अलग अलग करते थे ना, ये बारह और अठारह का ऐसे लिख लेते थे, जैसे दो दूना चार तिया बारह, दो दूना चार, ऐसे वो बनेगा नहीं, दो तिहाई छः त्रिक अठारह, ऐसे करते थे। आप सभी पढ़े हो, पढ़े हो ना? हम्म, समझो फिर। तो अब ऐसे हमें नहीं करना है, अब हमें काम करना है कि जो भी नंबर का एलसीएम फाइंड करना है उन दोनों को इस हराई के अंदर लिखना है, ऐसे इस तरह से, ठीक है। तो हमें एक ऐसा नंबर चूज करना है जिससे ये दोनों गिनती कंप्लीटली डिवाइड हो जाएं। पहले तो यही कोशिश करनी है, और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर हम एक एक नंबर टारगेट करके कंप्लीटली डिवाइड करेंगे। तो आप लोग मुझे ये बताओ सभी बच्चे कि कौन सी ऐसी गिनती है छोटी से छोटी जिससे ये दोनों कट जाएंगे। ये मैं एकदम बेसिक रूल बता रहा हूँ, ये कंपटीशन के लिए नहीं बता रहा हूँ। कंपटीशन के लिए तो इसका एलसीएम छत्तीस हो जाएगा, बस हो गया। कंपटीशन अगर देना है तो इसका एलसीएम छत्तीस हो गया। देख के बता दूं, मैं तरीका बता दूं, ट्रिक बता दूं, जुगाड़ बता दूं, लेकिन ये कंपटीशन में आएगा नहीं एलसीएम करने को। हाँ, बड़े बड़े क्वेश्चन करोगे उसमें ये छोटा सा इतना बड़ा पार्ट होगा उसमें का, तो मैं बेसिक सिखा दूंगा ना तो कभी भूलोगे नहीं। अगर ट्रिक बताऊंगा तो भूल जाओगे। राज वर्मा, मनोज यादव, रिंकी सिंह, कौशल, रोहित, दुर्गेश, ठीक है, सभी बच्चों का ठीक है जिनका कमेंट आ रहा है। तो बाबू ये दो से कटेगा, तो दो छंग बारह और ये दो नौ अठारह।
अब बताओ क्या कोई ऐसी संख्या है जिससे दोनों कट जाएं? कहोगे हाँ, ठीक है, ये भी तरीका ठीक होता है, ऐसी बात नहीं है। तो अब वो भी तरीका ठीक है जो कहते हैं कि पहले दो से ही काटेंगे, जब तक कटेगा उसके बाद ही किसी से काटेंगे, ये भी तरीका ठीक है। तो अब दोनों कट जाए किससे काटेंगे, वो गिनती है तीन, तो तीन दूना छः, तीन त्रिका नौ। लेकिन भैया अब ये दोनों अलग अलग समुदाय के हो गए, अब इनमें बनना नहीं है। हाँ, जैसे देखते हो शादी ब्याह नहीं होती अलग अलग समुदाय में इस देश में, किसी तरह कोई कर लिया ना तो बड़ा हंगामा हो जाता है। तो बस वही हाल यहाँ पे है। ये अब दोनों, ऐसा मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इस समय माहौल ऐसा बनाया गया इस देश में, इस कंट्री में, कि लोग इसको बहुत जल्दी समझ जाते हैं। पहले जब हम लोग पढ़ते थे ना तो किसी को पता ही नहीं होता था कि फलाने कौन सी जाति के हैं, मास्टर का नाम क्या है, हम लोग गुरुजी का नाम तक नहीं जानते थे। आज तो लोग नाम, धर्म, संप्रदाय, समुदाय, पता नहीं क्या क्या पहले से खोजते हैं तब पढ़ते हैं। हाँ, मतलब पढ़ना है ही नहीं, बात वो सब करो खत्म, चलो आगे बढ़े। अब ये किससे कटेगा भैया? दोनों सब अलग अलग गिनती से कटेंगे। तो अब इनको तीन से भी कटेगा, दो से भी कटेगा, तो पहले हम तीन ही से काट लेते हैं। एक चीज़ देखना, अगर ये तीन से दो कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होगा तो इसको बिल्कुल टच नहीं करेंगे, इसको ऐसे ही लिख देंगे, बस कुछ नहीं करेंगे, ऐसे लिख देंगे। और ये तीन एक कम तीन, इतना तो तुम लोग जान ही रहे हो, इसमें किसी को कोई परेशानी हो तो बताओ। रोहित कुमार कुछ समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा ना बच्चा? चलो देखो, उसके बाद दो से काट लो। अब भैया दो अकेले बचा, लास्ट में कुल मिला के वन वन हो जाना चाहिए, बस हो गया, सारा मैटर मिल गया जो मिलना था। अब यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे एलसीएम बराबर जो जो आए हैं, देखो दो, फिर तीन, फिर तीन और फिर क्या है दो। भाई देखो सकेतम समधियान हो रहा है, यहाँ पे जगह कम है, आ, ये मैं थोड़ा सा क्राफ्ट लाइन मार दे रहा हूँ, चलो हाँ समझ में आया ना। देखो दो तिहाई छः त्रिक अठारह दूना छत्तीस, जो मैं बताया था आएगा वही छत्तीस ही आया। तो ये होता है भाग विधि करने का तरीका। हम पढ़ा रहे हैं बिल्कुल जीरो लेवल से, तो जो लोग इस उम्मीद में हैं कि मैं बहुत लंबा चौड़ा सवाल दूंगा अभी ना, तो मैं ऐसा नहीं करने वाला हूँ। हमारी कोशिश ये है कि जो बच्चे उम्मीद छोड़ चुके हैं गणित से, जिनको मैथ में नहीं कुछ आता है, उनके लिए हम क्लास चलाते हैं। ये कंपटीशन वालों की क्लास इसी चैनल पे प्लेलिस्ट में उपलब्ध है और PVRstudy app में उपलब्ध है। ठीक है, समझ रहे हो ना बच्चा? चलो तो ये आप लिख लो। और हाँ, एक चीज़ इसमें आपको और भी बता दूं मैं, क्या नहीं बताऊंगा, ज़्यादा बता दूंगा तो फिर तुम लोग करोगे क्या, जाने दो। चलो अगला क्वेश्चन में चलो। देखिए आपको आना सब कुछ चाहिए, और जो बिल्कुल बिंदास एकदम टेंशन फ्री होके आएंगे ना, सिर्फ वही सीख पाएंगे। जिनको जल्दी है ना, बच्चा निकल लो जल्दी, जिनको थी ना वो चले गए। मैंने ट्रक में देखा था, पीछे लिखा था, तो मुझे समझ में आया कि भाई धीरे धीरे चलो। उसमें लिखा था जिसको जल्दी थी वो चले गए, तो जिनको जल्दी है वो चले जाएंगे, वो रुकेंगे नहीं। इसलिए प्यार से पढ़ो, आराम आराम से, धीरे धीरे से, कि चीज़ें समझ में आए। ये नहीं कि डंडा किए रहो बस, हाँ जल्दी जल्दी गपर गपर हम बोले जाएं और तुम कुछ समझो लिखो या ना लिखो, बस ये लगे कि हाँ आज तो दस मिनट में पच्चीस सवाल कर लिए हैं, तीनों ठोक के। हाँ बाद में पता चले पच्चीस में से दो नहीं आ रहा है, तो फिर ऐसी पढ़ाई से क्या मतलब है? मतलब वही कि जितना खाओ हजम हो जाए, चाहे थोड़े खाओ। देखो ये कोई बताएगा इसका आंसर क्या? जो बड़े एक्सपर्ट हैं जल्दी जवाब दें। नीरज कुमार, अशोक, बताओ भाई बताओ कितना आएगा। देखो सिंपल है, ऐसे आपको पहले ये बनाना है, मतलब हराई फनाना जिसे हम बोलते हैं देहाती भाषा में। अट्ठारह और चौबीस यहाँ पे लिख लोगे, उसके बाद छोटी से छोटी गिनती लोगे जिससे ये दोनों कट जाए कंप्लीटली। तो भैया बाबू ये दो होगा, दो नौ अट्ठारह, चौबीस का आधा करोगे बारह आएगा। और ये गधों जिनको ये फैक्टर वैक्टर नहीं आ रहा ना, ये क्लास नंबर तेईस है आज, जाके क्लास नंबर पहली दूसरी तीसरी चौथी देखो, समझ रहे हो ना। जिनको ये भी नहीं आ रहा कि ये कैसे हो रहा है, ये सब कौन सा ज्ञान लग रहा है, वो जाके उसको देखें, क्योंकि हमारे यहाँ ना बिल्कुल जड़ बुद्धि वाले बच्चे होते हैं, उनको हम बहुत अच्छी बुद्धि वाले बना देते हैं, समझ रहे हो ना। बिल्कुल कभी अपने आप को छोटा मत समझना, नहीं बहुत महान हो आप। चलो अब दो से ये कभी कटेगा ही नहीं, नो, इसको ऐसे लिख लेंगे। अब दो छंग बारह, जब तक दो से कटेगा तब तक इसको काटो। अब अब मैं दूसरा थोड़ा सा फंडा बदल देता हूँ, उसमें मैंने अलग तरह लगाया था। दोनों बेसिक है, दोनों सही है। जब तक दो से कटे काटते जाओ। ये नौ नहीं कटेगा, इसको चुपचाप ऐसे लिख लो बिना छेड़े छाड़े, ऐसे सीधा सीधा, ये नौ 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 और दो तिहाई छः। देखो भाई दोनों की जोड़ी एक जैसी हो गई। हाँ बस जुगाड़ लग गया। आप चलो देखो, अब ये तीन से कट जाएगा, तीन त्रिका नौ, तीन एक कम तीन। हाँ बंद हो जा तू। हाँ भाई रुको एक आधा मिनट, चलो कुछ आत्मा को शांति मिली? अभी नहीं, एक मिनट रुक जाओ भाई, ये चार्ज नहीं है, चिल्ला रहा है। हम्म चलो ठीक है, हो गया।
तो अब यहाँ पे क्या लिखोगे, एलसीएम बराबर, एलसीएम बराबर दो गुणा दो गुणा दो, तीन बार था और गुणा तीन, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस। भाई गलत है यार ये तो, फिर कहाँ गलत हुआ? अच्छा अभी तो दादा बचे ही हैं नीचे, ये तीन एक कम तीन, ठीक है। यहाँ पे नीचे वन वन आ जाना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान देना। तो भैया ये दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस तिया, अरे चौबीस तिया कितना होगा, तीन चौक बारह, तीन चौक बारह हासिल एक, तीन दूना छः एक सात बहत्तर। देखो भैया एलसीएम का मतलब ये होता बाबू कि वो छोटी से छोटी संख्या जिसमें जिसमें तुम दोनों से भाग करो बारी बारी तो पूरा पूरा कट जाए। बहत्तर में चाहे अठारह का भाग करोगे चाहे चौबीस से भाग करोगे पूरा पूरा कट जाएगा, जीरो से शेषफल आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। तो समझते चलो, हम बहुत ही बेसिक फंडा बताते हैं एकदम बिल्कुल step step by step. Durgesh Soni बेटा तुमको पढ़ना है नहीं, हाँ जैसे जानते हो कि नहीं, जो लोग थोड़ा एजेड होंगे, अगर अठारह साल से ऊपर है बीस बाईस, तो वो जानते होंगे। पहले हम लोग निमंत्रण जाते थे, जैसे कहते हैं न्योता, तो वहाँ पात में बैठाते थे, खिलाते थे ना। तो जब पूड़ी सब्जी आती ना तो वो कहते हैं अरे भाई दाल चावल ना आएगा, हाँ मतलब जो सामने है पहले उनको उससे नहीं मतलब है, उनको पहले पूरा प्लान से मतलब है कि भाई क्या क्या है बताओ, उसी हिसाब से रखा जाए। हाँ अगर ना हो तो थोड़ा इसी को ज़्यादा भरें, हाँ अगर आगे और भी आइटम है तो फिर थोड़ा थोड़ा। तो वैसे ये है, इनको जो पढ़ा रहे हैं उसमें नहीं मज़ा आ रही। अब समीकरण पढ़ा दो, त्रिकोणमिति पढ़ा दो, हाँ बहुत कुछ पढ़ाना है, सब कुछ ला के तुम्हारी खोपड़ी पटक दें इकट्ठे, दबा जाओ लेके, पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं। चलो छत्तीस बयालीस, इसका बताओ, तुमको आता है ना मिस्टर, कहाँ गए, क्या नाम था इनका, मैं इनको ढूंढने वाला हूँ, पता नहीं कहाँ गया। दुर्गेश सोनी, हाँ सोनी महाराज ये बताओ इन दोनों का एलसीएम कितना होगा, तुम झट से बता दो, मैं चेंज करके समीकरण पढ़ाने लगूँ। बताओ दुर्गेश जी, बोलो हो कि नहीं आप? चल बसे। अच्छा तुमको भी जल्दी थी, सही है, जिनको जल्दी होती है वो चले जाते हैं। तो इनका क्या करोगे, कोई बताएगा एलसीएम? देखो यहाँ पे समझो, इनको भी ऐसे बनाएंगे, एक लाइन खींचेंगे, दोनों नंबर यहाँ पे लिखेंगे छत्तीस और बयालीस। अब इनका फैक्टर करेंगे एक एक नंबर से बारी बारी, और उसके बाद फिर क्या करेंगे, फैक्टर करने के बाद आगे बढ़ेंगे। भाई तुम कहाँ से आ गए, हाँ?
चलो दो से काटोगे इसको अठारह आएगा, फिर दो से काटोगे दो दूना चार, दो एक कम दो, फिर दो से काटोगे दो नौ अठारह इक्कीस, फिर से तीन से काटोगे तीन त्रिका नौ, तीन सते इक्कीस, फिर से तीन से काटोगे और फिर से सात से काटोगे। इतना ठीक है, किसी को कोई हैरानी परेशानी नहीं ना? आर्यन बच्चा तुम बहुत ज़्यादा मुंह बना रहे हो, हाँ हो गया समझ में आया सबको? इसका एलसीएम क्या होगा? तो चाचा इधर देखो, एलसीएम बराबर दो दो, मतलब दो दो बार क्या है, अरे उधर जगह नहीं इसलिए हम ऐसे लिख रहे हैं, तुम इसको सीधा सीधा लिख लेना एक लाइन में, ठीक है। दो दूना चार तिया बारह तिया छत्तीस, छत्तीस का सात से गुणा करोगे बच्चा तो सात छंग बयालीस और सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस चार पच्चीस, दो सौ बावन आएगा। मतलब समझ रहे हो ना दादा लोग? देखो बताया नहीं था कोनो आंसर, गलत एलसीएम बता रहे हो। पवन कुमार कहाँ थे गुरुदेव अभी तक तुम? हाँ कहाँ थे तुम अभी तक? चलो देख लेते हैं, कह रहे हैं गलत है तो एक बार। दो से काटा अठारह आ गया, इक्कीस आ गया, ठीक है। दो से काटा ये नौ आ गया, तीन से काटा सात, तीन, दो दूना चार तीन बारह तीन छत्तीस, सात छंग बयालीस, सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस चार पच्चीस, ठीक है। बच्चा देखो तुम्हें अभी सीखने की ज़रूरत है, हाँ लल्लू लाल अभी पढ़ लो, ठीक है, अभी पढ़ लो तब ठीक होगा। चलो ये हो गया, लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो भाई। रानी सैनी जी बिल्कुल सही है, बिल्कुल वेरी गुड, करेक्ट है, एकदम सही है। और ठीक ठाक होना सभी। हम्म चलो दो सौ बावन आया है, ठीक है, अच्छा है। चलो फिर इसको मिटाते हैं। अब देखो मैं यही फिर करूं क्या आठ बार, आ, इसमें और क्या पढ़ाना था यार, टाइम अभी काफ़ी है ना। आ, ये हो गया आपका एलसीएम हो गया, गुणनखंड विधि हो गया, भाग विधि हो गया। बड़े बड़े नंबर का भी कर लोगे कि नहीं इस तरह से फैक्टर करके? बोलो पहले ये बताओ सभी सीख गए? जल्दी से बोलो यस। और हाँ, ये इस क्लास को पहले लाइक करो सभी लोग, जितने लोगों में ऐसे नहीं पढ़ाने वाला, बिल्कुल दिल नहीं कर रहा अंदर से। जल्दी से पहले इस सेशन को सभी लाइक करो, तुरंत लाइक करो, देर ना करो। जितने जुड़े हर कोई लाइक करेगा, जिनको नहीं पढ़ना वो निकल लें। और आगे मैं क्या कहूँ, क्योंकि भाई कुछ लोग ज्ञान कुछ ज़्यादा देते हैं तो मुझे पसंद नहीं है। चलो, और जितने भी हमारे नए साथी हैं, हमारे नए मेहमान हैं, यार हैं, मित्र हैं, सखा हैं, मतलब जो भी आप समझो, वो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे तुरंत, देर नहीं। चलो जल्दी करो भैया, उसके बाद फिर हम आगे कुछ और टॉपिक पे चर्चा करते हैं।
एच सी एफ अभी मैंने नहीं पढ़ाया ना, अभी मैंने एच सी एफ नहीं पढ़ाया, तो ठीक है वो भी बताऊंगा, लेकिन पहले आप लोग लाइक कर दो तब। चलो हट जा, अब तुम हट जा, तुम्हारा काम खत्म। चक जरूरत है, अब यही आएंगे। सिर्फ छः लोगों ने किया बस, बाकी लोग अभी तमाशा देख रहे हैं। भाई जल्दी से सभी लाइक करो फटाफट और चैनल सब्सक्राइब करो, तभी आगे कुछ होने वाला है, इसमें तुम्हारा कुछ जाएगा नहीं। हाँ, और मेरे दिल को थोड़ा सा सुकून मिलेगा, तो फिर किसी के दिल को सुकून अगर दे सको तो दे दो, अच्छी बात है, गरीब आदमी है। चलो वैसे कहाँ कुछ मिल रहा है इस लाइफ में। आ, देखो इधर, अब हम क्या करेंगे, एच सी एफ करेंगे। क्वेश्चन है छः बारह। एच सी एफ क्या होता है इसके बारे में पीछे मैं कई क्लास में डिस्क्राइब कर चुका हूँ, बहुत बार बता चुका हूँ अच्छे से। देखो समझो इधर साइड में, तो हम अब भाग विधि करेंगे बच्चा, गुणनखंड विधि तो पुराना जमाना हो गया, कर लिए। भाग विधि से एच सी एफ करेंगे, ठीक है। तो देखो आप तरीका सीख लो सारा, बाकी करना या ना करना उससे कोई मतलब नहीं है। चलो देखो समझो बच्चा, जिनका एच सी एफ करना होता है ना, उनसे क्या करते हैं, दोनों का ऐसे भाग करते हैं। इसमें दो गिनती है, जो बड़ी गिनती होती है उसको इसके कोठरी के अंदर लिखते हैं, और जो छोटकी होती है ना उसको दरवाजा के बाहर, बस। और इसको भाग करते हैं, ये छः दूना बारह, ये कितना हो गया बारह ना, घट गया कितना आ गया जीरो। तो बच्चा हो बाबू हो, जो ये आता है, अरे हे एक बात और सुनो, इसको साइड में नहीं करना, ये मुख्य है। ऐसा नहीं कि ये रफ वाला काम है इसको बगल में कर दो, उत्तर इधर लिख दोगे, नहीं ऐसा नहीं करना बच्चा। यहाँ पे क्या लिखोगे, एच सी एफ इक्वल क्या सिक्स। कुछ लोग सोच रहे होंगे छुटकौआ एच सी एफ हो गया दो, नहीं, एच सी एफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वो बड़े से बड़ा फैक्टर, वो बड़े से बड़ा गुणनखंड जिससे दी गई दोनों संख्याएं या फिर जितनी भी संख्या का निकालना है सभी कंप्लीटली डिवाइड हो जाएं, उसको क्या बोलते हैं बाबू, एच सी एफ बोलते हैं। तो एच सी एफ कितना हो गया सिक्स। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, अगर इसमें एक ठी और आ जाए, छोटकौआ आ जाए, भाई देखो ये मान लो भैया भाभी हैं आपके, हाँ, अब उसमें एक नया प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया उन लोगों ने, ये भी इसमें आ गया। चलो अब बताओ, अब देखो आप लोगों को कुछ ज़्यादा समझ में आएगा। अब इनका एच सी एफ कितना आएगा, ये कोई नई बात तो है नहीं ना, मैंने कुछ गलत कहा, सही बात है, होता ही है ऐसा। चलो बताओ क्या आएगा अब इनका एच सी एफ क्या आएगा।
देखो मैं ऐसा इसलिए बता रहा हूँ कि आप इसी में सब सीख जाओ। अब इनका एचसीएफ करने का तरीका जो है वही रहेगा, लेकिन थोड़ा सा अलग हो जाएगा। वो कैसे पता है? इस तरह से चाहे जितनी संख्या हो जाए, चाहे जितनी संख्या हो जाए, सबका कर लोगे। देखो तो बच्चा इसमें क्या करोगे, कोई भी दो गिनती ले लो पहले। वैसे कोशिश करो कि पहले छोटी छोटी दो गिनती ले लो। तो हम छः और दो को लेंगे, छः में दो से भाग करेंगे, ठीक है, समझ रहे हो ना। उसके बाद ये दो तिहाई छः, ये कट गया, हो गया जीरो। तो आप कहोगे कि क्या ये एच सी एफ यहीं आ गया? नहीं, अभी कंफर्म नहीं कि एच सी एफ दो है कि नहीं है। अब फिर क्या करेंगे, जिससे लास्ट टाइम ये कटा है, जैसे दो से कम्प्लीटली डिवाइड हुआ है, तो बच्चा दूसरा वाला गिनती लोगे, हाँ ठीक है, जो एक ही छूटा था, और इससे जिससे ये कटा था लास्ट टाइम में उससे भी भाग करोगे बारह, ये भी पूरा पूरा कट गया ना। तो एच सी एफ कितना हो गया, यही लिखोगे, नीचे ही लिख लोगे दो। कुछ लोग सोच रहे होंगे ये तो बड़ा हलवा है, एकदम आसान है दादा, एकदम मजा आ रही है। कुछ अलग तरह का भी इसमें होता है, उसमें इतना मजा नहीं आती है। जैसे आप देखो कहानी क्या होती, समझो, आप समझो, जिनको भी गणित सीखना है पूरा क्लास देखो प्यार से। हाँ, बुलेट वाली छोरी का गाना दीजिए। देखो एक चीज नालायक पता नहीं कहाँ से आ गया यार, आरामखोर, मैं इसको क्या बताऊं। हाँ? ये सब पढ़ रहे हैं, इनको बुलेट वाली छोरी याद आ रही। बच्चा पढ़ाई कर लो, नहीं तो ना बुलेट ही मिलेगी ना छोरी ही मिलेगी। हाँ समझ रहे हो ना, कुछ ना मिलेगा। चलो देखो इधर समझो, अब कुछ हम आपको इसमें नया बताने वाले हैं, वो नया क्या है वो भी समझो। आप सीख रहे हो भाग विधि से एच सी एफ ना, इसको पोंछना पड़ता है, भिगोना पड़ता है, सुखाना पड़ता है। देखो यहाँ पे, जैसे अगर हम आपसे बोले कि भैया हो बाबू हो, इनका एच सी एफ ऐसे करो, तीन का, पंद्रह का और आठ का, इनका एच सी एफ करो, तब देखो कैसे कहानी होती है। ऐसे होगा ही नहीं, फिर करके देखो, चलो करो, कितना आएगा बताओ, कितना आएगा इनका एच सी एफ कितना आएगा। भाग विधि से ही करना है, सिर्फ उत्तर नहीं बताना है, तरीका भी करके दिखाना है।
कोई बताएगा? इनका उत्तर तो वन आएगा, लेकिन ये कैसे आएगा, पूरा कहानी क्या समझो। सबसे पहले कोई भी दो गिनती ले लो, छोटी छोटी, मान लो मैंने ले लिया आठ और तीन, भाई ये भीगा है अभी, हाँ अभी देख रहे हो बह रहा है एकदम, क्या बताऊं मैं। देखो समझो, छोटी छोटी दोनों गिनती ले लो बच्चा, उनको भाग करो। तीन से भाग किया तो तीन दूना छः, घटाने पे आ गया दो ना। इसके बाद क्या करते हैं जानते हो कि नहीं तुम जानते हो? ये अलग हो गया, इसमें शेषफल बच रहा है, अब क्या करोगे? अब जो शेषफल आ रहा है वो भागफल बन जाएगा, ऐसे इसकी एक नई वृद्धि हो जाएगी, ये भागफल हो जाएगा और ये बच्चा भाजक भाज्य बन जाएगा। क्या बन जाएगा? भाज्य बन जाएगा, डिविडेंड बन जाएगा, ये डिवाइजर बन जाएगा। अब इसमें भाग करेंगे तो दो एक कम दो, घटाने पे कितना आएगा भैया साहब? एक आएगा बाबू। अब भी ये जीरो नहीं हुआ पूरी तरह, अब भी नहीं कटा, तो क्या करोगे? अब ये वन भाजक बन जाएगा और ये वाला दो क्या बन जाएगा? भाज्य बन जाएगा, डिविडेंड बन जाएगा। डिविडेंड बोलते हैं ना, वन टू जा टू। देखो यहाँ पे जीरो आया फाइनल में और इसका जीरो लाना ही टारगेट था, जीरो आ गया मतलब काम खत्म, समझ रहे हो ना? तो लास्ट टाइम किससे डिवाइड हुआ ये बताओ, आपको दिख रहा है लास्ट टाइम वन से डिवाइड हुआ है, तो अब वन एच सी एफ हो सकता है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है। कंफर्म तब होगा जब ये वन इस पर भी विजय हासिल कर ले पंद्रह पर। तो वन वन जा वन, घटा लो जीरो आया, ऊपर से पाँच उतारो, वन पंच फाइव जा फाइव, यानी कंप्लीटली सबको हरा दिया, ये वन से सब कट गए। हाँ तो कितना आ गया? वन एच सी एफ हो गया। नीचे यहाँ पे लिख सकते हो एच सी एफ बराबर वन, समझ गए ना? इसका एच सी एफ निकालने का एक और भी तरीका था, मैं बहुत पहले वाली क्लास में बताया हूँ कि बच्चा अगर तुम यहाँ पे देखो इन तीनों नंबर को तो ये अलग अलग समुदाय अलग अलग धर्म के लग रहे हैं ना। अब कहोगे संख्याओं का भी धर्म होता है का? मैं समझाया था तो बताया था कैसे होता है क्यों होता है ना, याद करने के लिए आपको ना। ये सम संख्याएं भी हैं, विषम संख्याएं भी हैं, इसमें भाज्य संख्या भी है, अभाज्य संख्या भी है। देखो तीन और पंद्रह विषम है, आठ एक सम संख्या है, पंद्रह और आठ भाज्य संख्या है, तीन एक अभाज्य संख्या है। तो जब कहीं ऐसी कॉम्बिनेशन बनती है और हमें अगर एच सी एफ निकालना हो तो ऐसी स्थिति में जो एच सी एफ है वो वन आता है। क्या आता है? वन आता है। चाहे कोई भी संख्या हो, उसमें जरूरी नहीं है कि संख्या बदल जाएगी तो बदल जाएगा। देखो इसका एच सी एफ भी क्या आएगा? वन ही आएगा। बताओ आएगा कि नहीं? बोलो। इसका एच सी एफ भी क्या आएगा? वन ही आएगा। वन, वन ही का मतलब वन आएगा। इसका भी वन आएगा। करके देखो। अब ऐसा क्वेश्चन ना बताएं, कंफ्यूज हो जाएंगे तो क्या करेंगे? कंफ्यूज होने के लिए फिर हम पढ़ाएं ही ना। हम्म रिंकी जी बताइए, आप क्या चाहती हैं कि हम पढ़ाएं ही ना, फिर कंफ्यूज ना हो आप? समझिए ना, कंफ्यूज नहीं होंगी। समझिए, दिमाग का यूज करिए, बचा के मत रखिए। भाई ये सुभाष कुंटाल को ब्लॉक कर दो परमानेंटली। हाँ, टेक्निकल टीम, मिस्टर एडिटर, इनको परमानेंटली ब्लॉक कर दो। अभी एकदम डंडा कर दिए, अति कर दिए, इनको एकदम ब्लॉक कर दो। अभी ये गए। चलो देखो इधर, एक इसी तरह से और भी कर लो। जैसे अगर मान लो मैंने लिखा इलेवन, ट्वेंटी और थर्टी थ्री, इनका एच सी एफ कितना आएगा? इनका एच सी एफ कितना आएगा बताओ, बोलो फटाफट, कितना आएगा इनका एच सी एफ? मैंने खुद ब्लॉक कर दिया, ठीक है चलो। कोई बताएगा इसका एच सी एफ कितना आएगा? रविशंकर, माइनस में क्यों लिखा जाता है? अरे गधे, माइनस में कहीं उत्तर मैंने नहीं लिखा था, वो तो घटाया था, माइनस में थोड़ी लिखा था, माइनस में नहीं लिखा था। देखो इधर समझो, वन आएगा इनका एच सी एफ ना। प्रियंका ठीक है, रिंकी नहीं नहीं परेशान नहीं हो जाएंगे। देखो समझो, इसमें पहले दोनों छोटी संख्याओं को पकड़ो खूब कस के जकड़ के, तो दोनों छोटकी हैं, एक ट्वेंटी है एक इलेवन है। इलेवन का इसमें भाग करो तो ये ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा, ज़्यादा वन टाइम जाएगा तो इलेवन वन जा इलेवन, सब्ट्रैक्ट करोगे नाइन आएगा। ये माइनस में नहीं लिखा, इसमें से घटा रहे हैं, ठीक है, नाइन आया। इसके बाद क्या करोगे, तो इसके बाद नाइन क्या हो जाएगा आपका भाजक, और ऊपर जिससे पहले आपने भाग किया था वो इसके अंदर आ जाएगा। ये तरीका होता है। तो नाइन वन जा नाइन, ये घटाओगे कितना आएगा दो। अब ये फिर भाजक बन जाएगा और ये क्या हो जाएगा, भाज्य हो जाएगा, लेकिन नीचे जगह नहीं, इसलिए मैं यहाँ करूँगा अब। तो दो से भाग किसमें होगा, नौ में, तो दो चौका आठ, घटाओगे आएगा एक। अभी भी ये जीरो नहीं आ रहा है और इसकी भी जिद है, जब तक ये जीरो ना आ जाए तब तक मानना नहीं है। तो वन भाजक हो जाएगा, टू क्या हो जाएगा भाज्य, वन टू जा टू, सब्ट्रैक्ट करो, इसमें जीरो आया, फाइनल में जीरो आ ही गया। हाँ, जीरो आ गया मतलब काम खत्म इसका हो गई। लेकिन अभी ये आंसर नहीं आया वन। आंसर तब आएगा जब वन से एक तीसरी जो संख्या वो भी पूरी पूरी कट जाए। तो इसको भी भाग करो वन से, थर्टी थ्री को, तो वन वन जा वन, हटा लो कितना आया दो, ऊपर से क्यों वन वन जा वन काहे ले जाएंगे, दिमाग उमाग नहीं काम कर रहा है का? हाँ, हम डायरेक्ट तीन बार ना ले जाएं, वन थ्री जा थ्री, जीरो आया ऊपर से थ्री उतारा, वन थ्री जा थ्री, ठीक है, यानी थर्टी थ्री भी कम्प्लीटली डिवाइड हो गया। ओके, अब देखो क्या करोगे, अब लिखोगे एच सी एफ बराबर one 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 one. ये बताओ क्या किसी गिनती का एच सी एफ कभी जीरो भी हो सकता है? हाँ? बोलो हाँ या नहीं। आंसर वन आएगा, वन। क्या किसी गिनती का एच सी एफ कभी जीरो भी हो सकता है? H C F highest common factor, बोलो यस या नो। क्या कभी जीरो भी हो सकता है? सुमन कुमारी, सोनेलाल,
चलो भाई कोशिश करो यार, कोशिश नहीं करते हो ना तो मज़ा नहीं आती बिल्कुल। और जितने भी साथी हमारे इस सेशन को देख पा रहे हैं वो क्लास को लाइक ज़रूर करें।
और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर वो यूट्यूब पे देख पा रहे हैं। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं, ट्विटर इंस्टाग्राम कहीं और देख रहे हैं तो वहाँ पे हमें फॉलो करें, क्योंकि क्लासें आपकी हर जगह चलती हैं, कई प्लेटफॉर्म पे एक साथ चलती हैं, है ना। तो अगर आप सभी अभी तक PVRstudy को इंस्टाग्राम पे नहीं फॉलो कर रहे हैं तो भैया फॉलो कर लें, क्योंकि ये वीडियोज इंस्टाग्राम पे भी आने लगे हैं। समझ रहे हो ना? सभी बता रहे हैं नो। ठीक है, तो आपने क्या सीखा? भाग विधि से एच सी एफ सीख लिया, भाग विधि से एल सी एम भी सीख लिया, लेकिन कब? जब दो ही संख्याएं हों। आ, मुझे लग रहा है कि इससे ज़्यादा अब वक्त इजाज़त नहीं देता पढ़ाने को, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है और हमें ऐप की सारी क्लासें अपडेट करनी है, बहुत बड़ा काम उसमें हो रहा है। तो आप सभी सारी क्लास के लिए PVRstudy का ऐप ज़रूर डाउनलोड करो, ठीक है, समझ रहे हो ना? प्ले स्टोर से आज ही PVRstudy application download करिए और पूरा क्लास एक साथ देखिए, उसमें आपको पूरा कोर्स एक साथ मिल जाएगा कम्प्लीटली, आप घर बैठे देख सकते हो। इसके अलावा अभी तक जितनी भी फ्री की क्लासें चली हैं वो PVRstudy के टेलीग्राम चैनल पे हैं। देखो लिंक कमेंट बॉक्स में भी आ रही है, उस पर क्लिक करके भी आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप टेलीग्राम एप्लीकेशन में PVRstudy search करके भी ज्वाइन कर सकते हो। अगर तुम्हें ये नहीं पता टेलीग्राम क्या है हाँ, तो लिख के भेजो टेलीग्राम क्या है, यूट्यूब पे सर्च कर लो, बहुत से लोग वीडियो बनाए हैं। समझ रहे हो ना? समझ गए ना? टेलीग्राम पे मिलेगा बच्चा जब चैनल ज्वाइन करोगे। श्वेता गोला जो लिंक आ रही है उस पर क्लिक करके कर लो, ठीक है। अच्छा तुमको पढ़ना ही नहीं है, तुम्हारा कमेंट में देख रहा हूँ तुम यही लिख रही हो, टेलीग्राम पे कुछ नहीं मिलता है, इंस्टाग्राम पे कुछ नहीं मिलता है, तो यहाँ तुमको का लड्डू मिल रहा है? हाँ, वो पेड़ा नहीं मिलेगा, वीडियो मिलेगा बस। चलो फिर बहुत बहुत thank you आप सभी को, आज के लिए इतना ही। आप सभी PVRstudy वर्ड सर्च के ना ये लिख के इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक हर जगह फॉलो कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे सारी अपडेट आती रहती है। यूट्यूब पे सारी अपडेट नहीं आती, सिर्फ पढ़ाई आती है। कौन सा प्लान बन रहा है आगे, कौन सी क्लास होगी, कौन सी क्लास बंद हो रही, कौन सी नई बैच शुरू हो रही, ये सारी जानकारी हम इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक पे ही देते हैं।